आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हो कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि बिना वास्तविक विभाजन के लिए दिखाइए कि निम्नलिखित प्रत्येक परिमेय संख्या एक शांत दशमलव है। प्रत्येक को दशमलव रूप में व्यक्त भी कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर सबको दशमलव रूप में व्यक्त भी करना है, लेकिन बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए करना है और बिना उसका यूज किए बताना है कि सभी का दशमलव प्रसार शांत है और इसका दशमलव रूप में व्यक्त भी करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर सबसे पहले रूल समझ लेते हैं। हम जानते हैं कि अगर कोई भी संख्या परिमेय संख्या p बाई क्यू के रूप में हो, जहाँ पर p और q क्या हो, सह अभाज्य संख्या हो, सह अभाज्य संख्या हो, सह अभाज्य संख्या हो एवं q जो हो वो टू पर पावर m इंटू पाँच पावर n के रूप में हो, जहाँ पर m और n क्या हो, नॉट इक्वल टू ज़ीरो हो, तो उस केस में जो p बाई क्यू का दशमलव प्रसार होता है वो क्या होता है, शांत दशमलव होता है, शांत दशमलव होता है, ठीक है। अन्यथा, अन्यथा का मतलब यदि वो रूल फॉलो ना हो तो उसका दशमलव प्रसार क्या होगा, अशांत आवर्ती होगा, अशांत आवर्ती होगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर रूल को देखते हुए अब हम आगे हल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन में दे रखा है सत्रह अपॉन सत्रह अपॉन दो का स्क्वायर गुने पाँच का होल क्यूब, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा सत्रह अपॉन, अगर अब हम यहाँ पर ध्यान से देखें तो अंश और हर दोनों में एक के अलावा कुछ कॉमन नहीं है, और अंश और यहाँ पर हर जो है वो भी क्या है, टू पर पावर एम इंटू पाँच पर पावर एन के रूप में है। इसका मतलब ये रूल को फॉलो कर रहा है, तो रूल को फॉलो करे तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा, ठीक है। दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा। तो एक तो ये बताना था कि बताएँ कि इसका दशमलव प्रसार शांत है, ठीक है। तो जो कि हमने यहाँ पर दिखा दिया कि इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा। अब हमें इसका, इसको दशमलव के रूप में भी व्यक्त करना है, तो ये हो जाएगा सत्रह अपॉन, और ये दो स्क्वायर, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि दो से ऊपर भी गुना करेंगे और दो से नीचे भी करेंगे, ठीक है। तो ये दो स्क्वायर गुने पाँच पावर तीन, ये तो पहले से ही था, तो सत्रह गुने तीन क्या हो गया, ये हो गया चौंतीस अपॉन, और ये कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा, अब ये हो गया दो पावर तीन गुने पाँच पावर तीन, तो इसको लिख सकते हैं हम दो गुने पाँच का ये होल क्यूब हो जाएगा। तो ये आ गया चौंतीस अपॉन पाँच गुने दो कितना होता है, दस, तो ये हो गया दस का होल क्यूब। तो ये आ गया हमारा चौंतीस अपॉन एक हज़ार तो भाग देंगे तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री फोर, ठीक है। तो हमने यहाँ पर बिना लंबे विभाजन के इसका दशमलव निरूपण भी कर दिया, ठीक है। तो कितना आ गया? पॉइंट ज़ीरो थ्री फोर आ गया। अब हम यहाँ पर दूसरा देखते हैं। दूसरा में दे रखा है चौबीस अपॉन छः सौ पच्चीस, चौबीस अपॉन छः सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा हमारा, तो ये हो जाएगा हमारा क्या? तो ये हो जाएगा, अगर दोनों में देखें तो एक के अलावा दूसरा कुछ उभयनिष्ठ नहीं है, तो कुछ उभयनिष्ठ नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ? तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों सह अभाज्य है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, अब इसका हर चेक करते हैं तो हर क्या है? छः सौ पच्चीस, तो इसको क्या लिख सकते हैं? पाँच पावर फोर लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि हर जो है वो टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में होना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या है? ये आ गया हमारा चौबीस अपॉन पाँच पावर फोर, ठीक है। तो यहाँ पर हर जो है वो तो होना चाहिए टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में, लेकिन ये तो सिर्फ पाँच पावर एन के रूप में है, बट हम इसे टू पावर एन इंटू पाँच पावर एम के रूप में बना सकते हैं, ठीक है। एक प्रमेय ये भी होता है कि जैसे यहाँ पर p बाई क्यू क्या हो गया, कोई परिमेय संख्या p बाई क्यू के रूप में है, जहाँ पर p और q मान लेते हैं x बराबर क्या है, p बाई क्यू कोई परिमेय संख्या है, और p q क्या है वहाँ पे असह अभाज्य है, असह अभाज्य संख्या है, ठीक है, अभाज्य संख्या, असह अभाज्य संख्या है, ठीक है। और q जो है टू पावर एम इंटू पाँचों पावर एन के रूप में है, जहाँ पर m और n क्या है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है। तो इस केस में भी x का जो दशमलव प्रसार होता है वो क्या होता है, शांत होता है, ठीक है। और यदि ये रूल फॉलो ना हो तो उस केस में फिर इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, अशांत होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये चौबीस अपॉन पाँच पावर फोर हो गया, तो इसको हम लिख सकते हैं, अब क्या लिख सकते हैं, चौबीस अपॉन पाँच पावर फोर, तो हम इसको लिख सकते हैं क्या, तो ये हो जाएगा हमारा टू पर पावर फोर गुने ये गुने two power four upon two power four, इसे गुना इसे भाग कर दिया तो कोई अंतर नहीं आएगा। लेकिन अब ये तो हो गया हमारा किस रूप में, तो ये हो गया हमारा अब चौबीस गुने दो पर पावर फोर कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा चौबीस गुने दो गुने दो गुने दो गुने दो, तो ये आ गया कितना, तीन सौ चौरासी। तो ये हो जाएगा हमारा तीन सौ चौरासी।
अपॉन, और ये क्या हो गया, ये हो गया अपॉन, ये हो गया आगे टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में हो गया ये, ठीक है। जहाँ पर एम और एन क्या है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, इसको हम लिख सकते हैं दो गुने पाँच पर पावर पाँच पर पावर फोर लिख सकते हैं। अब ये तो पता चल ही गया कि इसका जो दशमलव प्रसार होगा वो कैसा होगा, शांत होगा, लेकिन हमें इसे दशमलव में भी व्यक्त करना है, तो ये ये हो गया, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं बराबर तीन सौ चौरासी अपॉन, और दो गुने पाँच कितना हो गया दस, और दस पावर फोर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दस हज़ार, ठीक है। तो ये भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारा zero point zero three eight four आ जाएगा, ठीक है। अब इसी प्रकार अब हम यहाँ पर तीसरा देखते हैं, तो तीसरे में दे रखा है, तो तीसरे में दे रखा है एक सौ इक्कीस अपॉन चार सौ, एक सौ इक्कीस अपॉन चार सौ, तो ये हो जाएगा बराबर, ये क्या हो जाएगा, तो एक सौ इक्कीस को हम लिख सकते हैं ग्यारह गुने ग्यारह अपॉन, और चार सौ को लिख सकते हैं क्या, तो यहाँ पर हम लिख ले रहे हैं, ये दो से जाएगा सौ बार, ये दो से जाएगा दो, दो सौ बार में, फिर ये दो से जाएगा सौ बार में, फिर ये दो से जाएगा पचास बार में, फिर ये दो से जाएगा पच्चीस बार में, और फिर पाँच से जाएगा ये पाँच बार में, और ये पाँच से जाएगा एक बार में, ठीक है। तो ये आ गया हमारे चार सौ को हमने क्या लिख दिया, ये लिख दिया हमने दो गुने, ये दो पर पावर फोर सीधा लिख दे रहे हैं, दो पर पावर फोर गुने पाँच का स्क्वायर हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखें तो इन दोनों में एक के अलावा कुछ और उभयनिष्ठ नहीं है, तो ये दोनों क्या है, सह आभास संख्या है, और हर जो है टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में है, इसका मतलब इसका दशमलव प्रसार क्या होगा, शांत होगा, ठीक है। बट अब हमें इसका दशमलव के रूप में निरूपण भी चाहिए, तो ग्यारह गुने ग्यारह क्या हो जाएगा, ये हो गया हमारा एक सौ इक्कीस, तो ये हम लिख दे रहे हैं एक सौ इक्कीस अपॉन, अब ये है दो पर पावर फोर गुने ये पाँच स्क्वायर है, ठीक है। तब हम क्या करेंगे, पाँच स्क्वायर से ऊपर भी गुना कर देंगे, पाँच स्क्वायर से नीचे भी गुना कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा बराबर, अब पाँच का स्क्वायर कितना हुआ पच्चीस, अब पच्चीस गुने एक सौ इक्कीस कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा तीन हज़ार पच्चीस। तो ये आ गया हमारा कितना, तीन हज़ार पच्चीस हो गया ये, तीन हज़ार पच्चीस अपॉन, और ये कितना हो गया, तो इसको हम लिख सकते हैं अब टू गुने फाइव पर पावर फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा बराबर तीन हज़ार पच्चीस, अब पाँच गुने दो कितना हो गया दस, तो ये आ गया दस पर पावर फोर, ठीक है। तो ये दस पर पावर फोर का मतलब क्या हुआ, तो ये दस पर पावर फोर का मतलब ये हुआ हमारा, ये कितना हो गया, ये हो गया हमारा दस हज़ार, ठीक है। तो ये आ गया हमारा दस हज़ार, ठीक है। तो ये हो गया three zero two five upon दस हज़ार। तो भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा Zero point three zero two five, ठीक है। अगला पार्ट है इसमें उन्नीस अपॉन आठ सौ, उन्नीस अपॉन आठ सौ, उन्नीस अपॉन आठ सौ। तीन दोनों में एक के अलावा कुछ वैनिश नहीं है, मतलब दोनों क्या है, सह सहअभाज्य संख्या है। तब हम यहाँ पर हर चेक करेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा आठ सौ का हम यहाँ पर गुणन खंड कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा चार सौ बार में जाएगा, और ये हो जाएगा हमारा दो सौ बार में, और ये हो जाएगा हमारा सौ बार में, फिर ये दो जाएगा दो से पचास बार में, दो से पच्चीस बार में, और ये जाएगा पाँच बार में, और ये पाँच से ये जाएगा एक बार में, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं टू पर पावर कितना टू आ गया, पाँच आ गया, तो ये हो गया टू पर पावर फाइव गुने पाँच का स्क्वायर। तो यहाँ पर हर क्या है, टू पर पावर एम इंटू पाँच पर पावर एन के रूप में है, ठीक है। इस रूप में है जहाँ पे एम एन क्या है, नॉट इक्वल टू ज़ीरो है, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा, ठीक है। इसका दशमलव प्रसार शांत होगा। तब हमें यहाँ पर इसका दशमलव निरूपण लिखना है, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, ये हो जाएगा हमारा उन्नीस अपॉन दो पर पावर पाँच गुने ये पाँच का स्क्वायर है। अब हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे दोनों दो पर पावर थ्री से गुना भाग कर देंगे, ठीक है। ऊपर भी दो पावर थ्री और नीचे भी दो पावर थ्री, तो ऊपर नीचे दोनों दो पावर थ्री से गुना कर दिए, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा, अब उन्नीस गुने दो पावर थ्री का मतलब आठ हो गया, तो उन्नीस गुने आठ कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा एक सौ बावन। तो ये आ गया एक सौ बावन अपॉन एक सौ बावन अपॉन, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा दो गुने पाँच पे पावर, अब ये हो जाएगा पाँच, ठीक है। तो दो गुने पाँच कितना होता है, दस, तो ये हो गया हमारा एक सौ बावन अपॉन और दस पर पावर पाँच, तो दस पर पावर पाँच, ठीक है। तो जब हम एक सौ बावन में दस पर पावर पाँच से भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा, तो ये ये आ जाएगा हमारा दस पे पावर पाँच से, तो ये आ जाएगा हमारा कितना, ये आ जाएगा zero point zero zero one five two, zero point zero zero one five two, zero point zero zero one five two हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम पांचवा पार्ट दिया हुआ है, नौ अपॉन दो पर पावर फोर गुने पाँच स्क्वायर, नौ अपॉन दो पर पावर फोर गुने पाँच स्क्वायर, दो पर पावर फोर गुने पाँच का स्क्वायर, ठीक है। तो ये अंश और हर क्या है? सअभाज्य संख्या है, क्योंकि इन दोनों में एक के अलावा कुछ कॉमन नहीं है और हर जो टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा हमारा, तो ये तो इसका जो दशमलव प्रसार होगा वो तो शांत होगा, ठीक है। तो इसका दशमलव प्रसार शांत होगा, ये बात तो साबित हो गया, ठीक है। अब हमें यहाँ पर इसका दशमलव प्रसार लिखना है तो ये क्या हो जाएगा? नौ अपॉन दो पावर फोर गुने पाँच का स्क्वायर। अब हम क्या करेंगे? ऊपर नीचे दोनों पाँच का स्क्वायर से गुना कर देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ये पाँच के स्क्वायर पच्चीस और पच्चीस और गुने नौ कितना हो जाएगा? तो पच्चीस गुने नौ ये हो जाएगा हमारा दो सौ पच्चीस। तो ये आ गया दो सौ पच्चीस अपॉन और ये कितना हो जाएगा? तो इसको हम लिख देंगे दो गुने पाँच पावर फोर लिख देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा बराबर, ये कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस अपॉन दो गुने पाँच कितना हो जाएगा? दस दस पर पावर फोर तो ये आ गया हमारा दस हज़ार, ठीक है। तो भाग देंगे तो क्या हो जाएगा? तो ये आ जाएगा हमारा zero point zero two two five, ठीक है। अब यहाँ पर छठा पार्ट इसमें दिया हुआ है ग्यारह अपॉन पच्चीस, ग्यारह अपॉन पच्चीस, ठीक है। तो ये हो गया छठा में ग्यारह अपॉन पच्चीस। तो यहाँ पर अंश और हर दोनों क्या है? सह अभाज्य संख्या है और हर जो है लेकिन वो टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में नहीं दिख रहा है, लेकिन हम यहाँ पर हर को लिख सकते हैं। ये क्या हो जाएगा? पच्चीस है तो पच्चीस का मतलब ये पाँच का स्क्वायर है, ठीक है। तो ये हो गया पाँच का स्क्वायर। तो हम जानते हैं कि ये भी रूल होता है कि यदि अंश और हर क्या हो, असह अभाज्य संख्या भी हो, लेकिन यदि क्यू का मान क्या हो, क्यू का मतलब हर का मान टू पावर एन इंटू पाँच पावर एन के रूप में हो, तो उस केस में भी उसका जो दशमलव प्रसार होता है वो भी क्या होता है, शांत होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम उसको बना सकते हैं हर को टू पावर एम इंटू पाँच पावर एन के रूप में। तो हम क्या करेंगे, ऊपर गुना कर देंगे टू पावर टू से, नीचे भी गुना कर देंगे टू पावर टू से, ठीक है। तो ये हो हो जाएगा हमारा, अब दो का स्क्वायर चार, चार गुने ग्यारह, ये हो गया चौवालीस अपॉन, और ये हो गया पाँच गुने, ये क्या हुआ, पच पच पच्चीस, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, पाँच गुने दो का होल स्क्वायर हो जाएगा दोनों के स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा ये चौवालीस अपॉन पाँच गुने दो दस दस का स्क्वायर कितना होगा सौ, तो ये कितना आ गया, ये आ गया जीरो पॉइंट फोर फोर, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमें छः पार्ट दिया हुआ था और सभी को बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया का हमें ये बताना था कि सभी शांत हैं और उसके बाद ये उसका हमें दशमलव निरूपण भी क्या करना था, दिखाना था, ठीक है, जो कि हमने यहाँ पर एक एक करके सभी को हल किया। तो यहाँ पर ये इस रूप में हुआ तो इसका भी दशमलव प्रसार क्या होगा, ये शांति होगा, ठीक है। तो इसका हमने यहाँ पर दशमलव निरूपण निकाला, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये बात आपको समझ में आई होगी। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।